आज उन लोग के लिए एक रेमेडी बताने वाली हूँ जो कि अपने बालों पर कुछ भी अंटशंट लगाने से बहुत ज़्यादा डरते हैं, घबराते हैं। तो वो उन लोगों के लिए मैं एक नेचुरल चीज़ बताने वाली हूँ जिसे वो अगर इस्तेमाल करते हैं तो सच बोल रही हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, कोई आपके ऊपर साइड इफेक्ट नहीं होगा, आपका एक बाल नहीं झड़ेगा, सफ़ेद बाल नहीं होंगे, बल्कि आपके सफ़ेद बाल दोबारा से काले होने लग जाएंगे, प्लस आपकी hair growth इंक्रीज़ होगी और आपके सर में डैंड्रफ, जुए लीखे किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है बिल्कुल से ख़त्म हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस्तेमाल करने वाले हैं एक चम्मच इंडिगो पाउडर आपने लेना है। इंडिगो पाउडर बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, ये हमारे बालों को काला और बालों को मोटा थिक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। एक चम्मच इंडिगो पाउडर आपने यहाँ पर इस्तेमाल करना है। इंडिगो पाउडर हमारे हेयर्स की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप इसे अपनी नानी दादी से पूछेंगे तो वो भी आपको इसके बारे में ज़रूर बताएंगे और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट बताएंगे इसका, क्योंकि ये हम सदियों से इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं और जन औषधि है ये, एक तरीके से सभी को पता होगा। और लास्ट में आपने एक चम्मच महाभृंगराज जो पाउडर है आपने वो ऐड कर देना है। महाभृंगराज पाउडर आपने ऐड करना है और आपने क्या करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी आपने डालना है, आपने इसे मिक्स करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और आप इसे अच्छे से मिक्स करते जाएं। देखो अगर आप एक साथ पानी डालोगे तो ये मिक्स होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, इसीलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालें आप और इसे मिक्स करें। जैसे जैसे मैं आपको प्रोसेस बताऊंगी सेम उसी तरीके से आप इसे इस्तेमाल करिएगा तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे इसके, और प्लस आपको इसके ऊपर कोई भी जो है साइड इफेक्ट नहीं होगा। देखो यार ये पाउडर फॉर्म में है तो थोड़ा सा मिलने में ये टाइम ले रहा है, अदरवाइज़ ये रेमेडी बहुत जल्दी तैयार हो जाती है और इसे लगाना और बनाना भी बहुत ज़्यादा ईजी है। तो आप इस तरीके से आपने इसे ड्राई फॉर्म में थोड़ा सा लेना है और इस तरीके से आपने इसे एक लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो आपने क्या करना है, जैसे जैसे मैं बता रही हूँ थोड़ा थोड़ा आपने पानी लेना है इस तरीके से और आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये आपको इस तरीके से इसको आपने करना है। देखो अभी मैं बता दूं सेम उसी तरीके से आप करना, जब आप इसे अच्छे से घोल लेना है। देखो ये दो महाभृंगराज जो होता है, आपने सुना होगा कि महाभृंगराज तेल आ गया, महाभृंगराज शैम्पू आ गया, मगर अगर आप इसे खुद घर पर बनाकर इस्तेमाल करती हैं तो आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा और आपको बहुत बहुत बेनिफिशियल चीज़ है ये। और आपको हर किसी के मुंह से आपने ज़रूर सुना होगा कि भृंगराज इस्तेमाल करो, हर्बल शैम्पू इस्तेमाल करो। तो हर्बल शैम्पू जो हम बनाते हैं वो भृंगराज से ही बनते हैं। तो आपने इस तरीके से एक घोल रेडी कर लेना है और इसमें आपने इस तरीके से पानी डालना है। पानी डालकर आप एक कटोरी को पूरा इस तरीके से भरकर जो है आपने इसे रखना है कम से कम दो घंटे के लिए, ताकि जो हमने इसमें पाउडर डाले हैं वो अच्छे से मिक्सअप हो जाएं और अच्छे से एक घोल में ये कन्वर्ट हो जाएं। आपने इस तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद आपने इसे थोड़ी देर के लिए मिक्स करना है अच्छे से, ताकि इसमें कोई भी गांठ ना रह जाए और इसमें किसी तरह की फोड़े से टाइप ना रह जाए, क्योंकि पाउडर होता है तो घुलने में थोड़ा रह जाता है।
जब आप इसे दो घंटे के लिए इसी तरीके से रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। दो घंटे के बाद क्या आपने करना है वो मैं आपको बताती हूँ। और तब तक आप क्या करिएगा, जब तक ये दो घंटे के लिए हम इसका वेट करते हैं तब तक आप लोग वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए और एक प्यारा सा कमेंट करिए जिसका कमेंट बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको शाउट आउट करूँगी और उसकी जो आईडी है वो भी अपनी वीडियोज़ के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो दो घंटे जब हमारे पूरे हो जाएंगे तब हम इसका इस्तेमाल आगे कैसे करना है वो बताते हैं। तो गाइस अब दो घंटे के लगभग हो चुके हैं, तो आपने क्या करना है, आपने एक इसको हटाना है और एक खाली बर्तन ले लेना है इस तरीके से जैसा मैं आपको बता रही हूँ। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने लेना है टी स्ट्रेनर यानी कि चाय छानने की छन्नी, और आपने क्या करना है, इस पाउडर को इस तरीके से इसमें छान कर अलग करना है। ये जो चीज़ है ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप इसे थोड़ा सा अच्छे से छानिएगा क्योंकि ये थोड़ा मोटे होता है पाउडर फॉर्म, तो थोड़ा सा निकलने में प्रॉब्लम होती है। आप इसे हिला हिलाकर आपने अच्छे से निकाल लेना है। देखो गाइस, ये जो हम इसमें से टोनर निकाल रहे हैं ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और आपको इसको बहुत अच्छे से जो है रिजल्ट मिलेंगे। आपको इसको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। जैसे जैसे मैं आपको बता रही हूँ सेम उसी तरीके से आपने इसको तैयार करना है। देखो जब आप इसे दो घंटे के बाद करोगे तो ये जो फूला हुआ थोड़ा सा जो इसमें लकड़ी के कण रह जाते हैं वो अलग निकल कर इस तरीके से आ जाएंगे। तो आपने वेस्ट मटेरियल को जो है वो साइड कर देना है। साइड करने के बाद आपने क्या करना है, ये जो हमारा पाउडर है आपने इसे लेना है और इसे अपने हेयर्स की रूट पर लगाना है, मसाज करनी है। इससे आपने बालों को, बालों की जड़ों पर आप इसे लगाइए और आप पंद्रह से बीस मिनट तक इससे मसाज कीजिए। उसके बाद आप क्या करिए, बालों को दो घंटे के लिए छोड़िए इसे लगाकर और दो घंटे के बाद नॉर्मल पानी से बालों को वॉश कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि पानी से वॉश करने के बाद ये नहीं निकलेगा तो आप क्या करिए, थोड़ा सा शैम्पू लीजिए, उसको पानी में घोलिए, then आप अपने बालों को वॉश करिए। लेकिन आपको शैम्पू ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा ही शैम्पू आप यहाँ पर इस्तेमाल करें तो बहुत ही बेहतर रहेगा। ये नुस्खा ऐसा है जिसके इस्तेमाल से हर किसी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। इसे चाहे छोटा बच्चा हो बड़ा हो कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। आप इसे वीक में दो बार करिए, तीन बार करिए, चाहे तो आप इसका रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। भृंगराज और इंडिगो पाउडर ऐसी चीज़ें हैं जिससे आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बल्कि आपके बालों की ग्रोथ जो है वो दुगनी तेज़ी से बढ़ती है। तो ये टोनर बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बहुत ज़्यादा लाभकारी है। बूढ़ों से लेके बच्चों तक जवान हर कोई इसको इस्तेमाल कर सकता है, चाहे आदमी हो या औरत हो, और इसका आपके ऊपर कोई भी बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसकी मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ। वीडियो अच्छी लगे आप लोग को, इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, फॉलो कर लीजिए इसी तरह की वीडियोज़ के लिए मुझे, और मेरी Instagram आईडी बायो में है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है फुल वीडियोज़ देखने का तो शॉर्ट वीडियो मैं वहाँ पर डेली अपलोड करती रहती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, take care, शुक्रिया।